हेलो, हाय, मुझे नहीं पता तुम ये वीडियो कब देख रहे हो, लेकिन अगर अभी अभी देख रहे हो, मतलब अभी अभी मतलब कभी अभी मतलब जब अपलोड हुई है, तो कल के कल हमारे हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स पूरे हुए हैं इस चैनल पे। Thank you very much, it feel so good. मेरा मूड उतना अच्छा नहीं है बट तुम्हें पढ़ाऊंगा बहुत अच्छे से। Let's go. तो अब इंपॉर्टेंट बात सुनो, इस वीडियो में हम लोग एक Bubble Game करके कॉन्सेप्ट बनाएंगे और उसके अंदर बेसिकली आपको क्या जानना जरूरी है वो सुन लो ध्यान से। HTML, CSS ये आपको आना चाहिए और बहुत बेसिक लेवल पे लगने वाला है। तो अगर आपने ये दो वीडियोस देखे हैं बहुत ज्यादा सीख लिया, उससे काफी कम लगेगा। अब आते हैं JavaScript पे। तो हाँ, ये एक ऐसी चीज है जिसमें खूब सारी JavaScript लगेगी। तो जो लोग कहते हैं ना कि भैया यार JavaScript पढ़ तो ली लेकिन मुझे यूज के समझ नहीं आता JavaScript का कि कहां लिखें JavaScript, क्या बनाएं उससे, this thing will definitely teach you that. इस प्रोजेक्ट के अंदर आप ये सीखोगे कि आप कैसे JavaScript लिखते हो और कैसे आप डॉम में चेंजेस परफॉर्म कर सकते हो, right. This project will definitely teach you a lot, आपकी स्किल्स को ग्रो कराएगा। एक एक छोटी इंपॉर्टेंट बात जो आपको फॉलो करनी चाहिए, प्लीज मेरी बात सुनो। सारे क्रिएटर्स यूट्यूब पे आपसे ये कहेंगे एक बार में पूरी वीडियो देखो, क्योंकि उन्हें चाहिए कोई वीडियो पुश हो जाए वगैरह वगैरह। देखो मुझे नहीं पता ये वीडियो पुश हो ना हो, I really don't care about that. Yes, मैं चाहता हूं कि पुश हो जाए बट uh, उससे तुम्हें रिजल्ट्स एक बार में नहीं मिलेंगे। मैं जो तुम्हें बता रहा हूं उसे ध्यान से सुनो। तुम्हें इस वीडियो को एक हद तक देखना है जब तुम्हें लगता है कि यहां तक तो मैं एक बार में बना दूंगा, और जैसे ही तुम्हें लगे कि नहीं अब शायद डिफिकल्ट हो रहा है, ये मैं शायद नहीं बना पाऊंगा, वीडियो को वहीं पॉज करना और नोट्स बना लेना और उतना कोड करना, ठीक है। उसके बाद वीडियो को वहीं से कंटिन्यू करना जहां पे पिछली बार छोड़ा था, और फिर उसके बाद उधर तक देखना जहां तक तुम्हें लगता है कि तुमसे अब यहां तक तो बन जाएगा। और फिर उसके बाद अच्छा, कई लोग क्या करेंगे, वो वीडियो को चलाएंगे और बगल में कोड करेंगे, वीडियो को चलाएंगे बगल में कोड करेंगे। Don't do that. मेरा सजेशन है डोंट do that. उससे तुम्हें प्रॉपर रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे, जो कि रिजल्ट्स तुम्हें इस तरीके से मिलेंगे। वीडियो देखो, पॉज करो, मतलब एक बड़ा चंक देख लो, पॉज करो, फिर कोड करो, और फिर एक बड़ा चंक देखो और फिर पॉज करो, फिर कोड करो। इससे क्या होगा, जब तुम एक बड़ा चंक देखकर कोड करोगे तुम फेलियर के चांसेस क्रिएट करोगे, जो कि एक्चुअली तुम्हें वापस इस वीडियो पर लेकर आएंगे, जो कि तुम्हारी मसल मेमोरी को मजबूत करेंगी उस पर्टिकुलर टॉपिक पे, right. This is the way जैसे मैंने सीखा था और मैं आज यहां बैठा हूं। This is the way जैसे तुम सीखोगे और कल तुम एक कंपनी में बैठोगे, right. So let's start the project and I believe it's a good one, आपको काफी पसंद आएगा। Let's go. Hello, कैसे हो दोस्तों? तो अब बात सुनो, आज अपन को शुरू करना Bubble Game। तो कुछ चीजें जल्दी से, बहुत कुछ, बहुत हैवी नेक्स्ट लेवल कोई वैलोरेंट टाइप का गेम नहीं होने वाला या पबजी टाइप का गेम नहीं होने वाला, obviously you know that. But इसका मोटिव क्या है? मोटिव है आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाना, उसका नाम है Event Bubbling, ठीक है। तो सर एक मिनट, Event Bubbling कोई कॉन्सेप्ट है या फिर आपका मनगढ़ंत कोई कहानी है? नहीं नहीं, Event Bubbling नाम का एक कॉन्सेप्ट होता है।
जिसका मतलब होता है क्या वो भी हम समझेंगे, और उस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए there is something called bubble game जो हम बनाएंगे, right. It's gonna be a good one and I am pretty sure आप बहुत कुछ सीख पाओगे। इससे पहले फ़ोन, अ, रिंगटोन बजाए, अ, मुझे उसे शांत करना पड़ेगा और कॉल भी आ रहा है तो कॉल भी उठाना पड़ेगा। एक second. Alrighty, I am back again. तो फ़ोन को साइड में रख दिया क्योंकि फ़ोन तुम बजो मत, कहाँ गए, यहाँ रख जाओ, thank you. और बात सुनो अब। अच्छा मुझे एक बात बताओ, तुम लोग जरा कमेंट में क्या तुम लोग इस क्यूब को सॉल्व कर लेते हो? अगर कर लेते हो तो कितनी देर में? जाके कमेंट में अपना टाइम पीरियड लिखो, जल्दी से जाओ। और मतलब टाइम स्टैम्प मार के लिखना है ना, <laughs> ठीक है, नहीं तो लोगों को समझ नहीं आएगा ये चौदह सेकंड और पंद्रह सेकंड और बीस सेकंड क्यों लिख रहे हैं, क्या ये उनका टाइम है बेड पे? हेलो, ठीक है, लेट्स गो। तो आज हमें Bubble Game शुरू करना है फटाफट। तो सबसे पहले I need the boilerplate of HTML, CSS and JavaScript. Let's go. By the way, um, कई लोग कमेंट करते हैं कि, uh, पढ़ाते पढ़ाते बकचोदी ज़्यादा कर देते हो वगैरह वगैरह। तो यार this is how I teach. अगर मैं, मैं बहुत I am full of life, मुझे हंसी मजाक बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं अपनी टीम में रहता हूँ, यहाँ पर भी हंसी मजाक खूब सारा करता रहता हूँ, तो I love हंसी मजाक। एंड, uh, अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद नहीं आ रहा है तो ऑब्वियसली देखो पढ़ाई करनी ही चाहिए, तो आपको कोई ऐसा बंदा ज़रूर ढूंढना चाहिए इंटरनेट पे जिसका पढ़ने का तरीका, पढ़ाने का तरीका आपको ज़्यादा पसंद आए, आप उसे देख सकते हो, उससे सीख सकते हो। बट ऑब्वियसली अगर, अ, मैं अपना पढ़ाने का तरीका चेंज कर दूंगा तो उसमें मज़ा नहीं आएगा, राइट। जिनको नहीं पता ये क्या लिख दे रहा हूँ, this is CSS का बॉयलर प्लेट, दिस इज, ये मेन हटा दो, तो इसके अलावा this is HTML का बॉयलर प्लेट। अगर तुम्हें समझ नहीं आ रहा ये क्या है तो तुम्हें ये दो वीडियोस देखने चाहिए। इनका नाम है learn what matters HTML, learn what matters CSS। इससे तुम्हारे बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे और तुम्हें सब कुछ सीखने को मिल जाएगा जो इस प्रोजेक्ट में लगेगा। Let's go. तो CSS में बॉयलर प्लेट को हमने लिख लिया, HTML के बॉयलर प्लेट को हमने लिख लिया। अब हमें एक फुल स्क्रीन डिव बनाना है। Let's go. तो आई गो here main, बहुत बढ़िया, विड्थ, ओए यहाँ पर क्यों विड्थ लिख रहा हूँ मैं, ठीक है ठीक है ओके, तो यस बढ़िया, hashtag main width hundred percent and, uh, height को मैं कर लूँगा हंड्रेड परसेंट, बैकग्राउंड कलर को एनीथिंग लाइक ग्रीन, बहुत ही लाइट ग्रीन ले लेता हूँ, पेस्टल ग्रीन जिसको हम कहते हैं, right. Let's go and let's see, चलिए चलो जाओ, thank you, pastel green colour, बढ़िया। अब इसके अंदर मैंने एक ठो, आ, पैनल ले लिया, पैनल, चलो पैनल आ जाओ, panel panel where are you, panel, चलो panel panel panel, width hundred percent, आ जाओ भाई, हाइट हंड्रेड परसेंट विड्थ नहीं यार, ज़्यादा हो जाएगा, एट्टी परसेंट विड्थ, एट्टी या नाइन्टी परसेंट विड्थ, ठीक है। और हाइट हम ले लेते हैं लेट्स से, um, नाइन्टी परसेंट हाइट, देख लेंगे कोई भी चेंजेस लगेंगे बाद में चेंज कर लेंगे। क्या आप पैनल देख पा रहे हो वाइट वाला? जी हाँ। और अब इस पर डिस्प्ले फ्लेक्स लगा दो, अलाइन आइटम सेंटर कर दो और जस्टिफाई कंटेंट भी सेंटर कर दो। It will come at the centre, right. अब जो विड्थ है वो मुझे थोड़ी ज़्यादा लग रहा है, कीप it eighty percent. और यहाँ पे जो कलर है मैं इसको थोड़ा सा डल करना चाहता हूँ, मोर लाइक दिस, बढ़िया, मुझे ठीक लग रहा है। हाइट नाइन्टी परसेंट मुझे ज़्यादा लग रही है, मैं इसे एट्टी परसेंट कर दूंगा।
More like that. Yes. अब अब क्या करना है, बॉर्डर रेडियस मैंने दे दिया दस पिक्सल्स, तो आपको चारों कॉर्नर्स पे दस पिक्सल का बॉर्डर रेडियस दिखेगा। मैंने उसकी वैल्यू पाँच कर दी तो पाँच दिखेगा, बढ़िया। और ये जूम चल रहा है तो मुझे जूम हटाना पड़ेगा। नाइस, पाँच पिक्सल कम है, अब दस वापस करो क्योंकि वो पहले जूम पे था। Okay, this is good, this is good, nice. अब इस पैनल पे मुझे टॉप पे एक पैनल बनाना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पैनल टॉप दे दिया, पी टॉप, पी टॉप मतलब पैनल टॉप, राइट। डिव्स के नाम आप कुछ भी रख सकते हो, जो भी आप चाहें। और पी टॉप पे आ जाओ, वेट हंड्रेड परसेंट, हाइट हम दे देते हैं वन हंड्रेड पिक्सल्स, बैकग्राउंड कलर हम कर देते हैं, क्या बैकग्राउंड कलर क्या रखोगे, मैं रख देता हूँ ग्रीन सॉर्ट ऑफ, इसी ग्रीन का थोड़ा सा डार्कर वर्जन। क्या मुझे डार्कर रखना चाहिए, मुझे पता नहीं, देख लेते हैं। हम्म, मज़ा नहीं आ रहा, ऐसा कह सकते हैं, राइट। अब ये जो बॉर्डर रेडियस थी वो तो गायब हो गई। वो क्यों गायब हुई, क्योंकि पैनल को मैंने ये नहीं बोला अभी तक ओवरफ्लो हिडन। तो जैसे मैं पैनल को ओवरफ्लो हिडन बोलूंगा तो जितना भी पार्ट इस वाइट वाले पैनल के बाहर जाएगा, जो भी, जो उसके बॉर्डर्स बाहर जा रहे थे, अब वो हाइड हो जाएंगे, राइट। तुम्हें समझ आ रहा है, तुम्हें समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ। अगर तुमने ये learn what matters, CSS और HTML पढ़ा होगा तो आ रहा होगा। Let's go. तो पैनल टॉप में मुझे तीन हिस्से बनाने हैं, ठीक है। पैनल टॉप में तीन हिस्से बनाने, जी हाँ। चलो फिर पहला हिस्सा हम बनाते हैं, उसका नाम अपन रख लेते हैं, let's say, क्या नाम रखें उसका, क्या नाम रखें उसका, हिट, ठीक है। उसका नाम हिट रखते हैं, या फिर एक काम करते हैं, हम अभी एक बॉक्स बना रहे हैं जो कि तीन है, राइट। मैं समझाऊंगा, तुम लोग को भी बहुत कम समझ आ रहा होगा कि क्या हो रहा है, या फिर मैं इसका नाम बॉक्स भी नहीं रखूंगा, I am so sorry. तुम लोग कई बार सोचते हो कि यार क्या लिख देता है, एल एम, एल एम नाम रख देते हैं, there is a reason behind it. मैंने यहाँ पे एल एम ले लिया, और एल एम जो मैंने लिया है, मैं इस पे एल एम पे मैं क्या लिख रहा हूँ वो देखो। तो एल एम पे मैंने तीनों एल एम को सिलेक्ट किया, मैंने एक एल एम पे लिख दिया एच फोर के अंदर स्कोर, और एक ठो बना लिया है डिव बॉक्स। अभी तो मैं सेंस नहीं कर रहा होगा ये क्या लिख रहा हूँ मैं, क्यों लिख रहा हूँ, बट बहुत जल्दी ये सेंस करेगा। पैडिंग दस पिक्सल्स, ठीक है। Background colour is white, border radius is five pixels, ठीक है। So if you'll see this is what it's looking like. काफी बुलशिट टाइप का कुछ दिख रहा है, right. We'll we'll handle that, don't worry. Let's move to the top. Font family goes Gilroy. Come on, Gilroy. Yes, thank you, Gilroy. Very nice. And now what we'll do, panel top को डिस्प्ले फ्लेक्स कर दो मेरे प्यारे भाई, तीनों अगल बगल हो जाएंगे, और कलर इसके अंदर वाइट कर दो so that every text goes white. And not just that, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे हम्म, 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 हम्म। मैं पी टॉप को पैडिंग दे रहा हूँ दस पिक्सल्स, बढ़िया। और अलाइन आइटम सेंटर दे रहा हूँ ताकि हाइट में चीज़ें सेंटर हो जाएं, बढ़िया। और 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 हम्म मुझे तीनों को डिवाइड करना है, राइट। तो फिर मैं यहाँ पे मैंने तीन एलएम बनाए थे, राइट, उन तीनों की विड्थ रख रहा हूँ थर्टी परसेंट, तीस परसेंट विड्थ इसकी है, तीस परसेंट विड्थ इसकी है, तीस परसेंट विड्थ इसकी है, तीस तीस परसेंट विड्थ है, राइट। एंड uh, अब मैं यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन कर दूंगा, justify content space, come on, space around नहीं, स्पेस बिटवीन। तो you will see, you will see this, right. बढ़िया, मुझे लगता है तीस परसेंट काफ़ी ज़्यादा है, will go ten percent, दस दस परसेंट मैंने इनकी विड्थ कर दी, बढ़िया, this is good. अब एल एम को डिस्प्ले फ्लेक्स बनाओ, एल एम डिस्प्ले फ्लेक्स होगा तो स्कोर एंड वो जो अपने बॉक्स बनाया था वो दोनों अगल बगल आ जाएंगे। Pretty good. Background colour red करो and then you will see the problem. हम हम काफ़ी डिस्टेंस ले रहे हैं एंड हम उतनी, उतना यूज़ नहीं कर रहे हैं, राइट। तो आप चाहें तो विड्थ हटा सकते हो, विड्थ हटाओगे तो this is what it will look like. मैं क्या कर रहा हूँ ज़रा ध्यान से सुनना। अब ये जो पैनल टॉप है, अगर मैं इसकी लेफ्ट की पैडिंग यहाँ तक कर दूँ और राइट की पैडिंग यहाँ तक कर दूँ तो ये एलिमेंट्स इतने एरिया में ही बनेंगे, राइट। तो जो दस पिक्सल पैडिंग है उसको ऊपर नीचे ज़ीरो कर रहा हूँ और अगल बगल में उसकी पैडिंग को बीस परसेंट कर रहा हूँ, देखो, या चालीस परसेंट कर दूंगा, कुछ ऐसा, राइट। चालीस परसेंट थोड़ा ज़्यादा हार्श हो जाएगा, I believe thirty percent is good, nice. तो अपने हिसाब से नंबर्स को तुम चेंज कर सकते हो, डिपेंड्स ऑन you. मैं बैकग्राउंड कलर रेड हटाऊंगा और यहाँ पर जाऊंगा, वो जो बॉक्स लिखा हुआ है उसके अंदर फाइव लिख दूंगा। Let's see what it looks like. यहाँ पे आपको जो फाइव है वो दिख इसलिए नहीं रहा है क्योंकि उसका कलर वाइट है। तो फिर एलएम को जिसको डिस्प्ले फ्लेक्स दिया है उसको अलाइन आइटम सेंटर दे दूंगा और इसके बीच में गैप भी डाल दूंगा बीस पिक्सल्स। तो इनको इस तरीके से तुम देख पाओगे। इसके बॉक्स के अंदर जो फाइव लिखा है उसे ढंग से दिखाने के लिए कलर उसके अंदर का कर दीजिए ब्लैक, तो आपको फाइव दिखने लगेगा, पहली चीज़। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, फॉन्ट वेट आप फाइव हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड या सेवन हंड्रेड ट्राई कर सकते हैं and that will make it darker, बढ़िया लग रहा है। एंड uh, मैं इसका फॉन्ट साइज बढ़ाना चाहता हूँ, so I go for like twenty pixel, I am not sure about that, twenty, maybe thirty, maybe thirty, maybe thirty, या ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, maybe, maybe twenty five, ठीक है। और साथ ही साथ, साथ ही साथ एक चीज़ और, यहाँ पे जो एच फोर्स हैं मैं इनको एच थ्री बनाना चाहता हूँ या फिर एच टू बनाना चाहता हूँ। H two is good. Okay, so तो अब हमें जो करना है that is, यहाँ पे जो मैंने बॉक्स को पैडिंग वगैरह दी ना, I don't find it good. दस पिक्सल ऊपर नीचे बीस पिक्सल अगर probably that will look good. Yes, that is looking good, बढ़िया। और ये जो फाइव है फॉन्ट वेट सिक्स हंड्रेड कर दो, ये मुझे ठीक लग रहा है, ठीक ठीक सा है, ठीक ठीक सा है, ठीक ठीक सा है, चलेगा, राइट। अब यहाँ पर जो बचे हुए एलिमेंट है। मैं अभी रैंडम नंबर्स वहाँ पे पुट कर दे रहा हूँ, तो यू कैन सी दिस। जो कलर ब्लैक मैंने यहाँ पर किया हुआ है उसे ब्लैक हटा के मैं उसे ग्रीन करूँगा एंड, uh, थोड़ा सा, थोड़ा सा darker, maybe, maybe something like that, no maybe anything like that, yes more like that. बढ़िया। तो अब हमारे यहाँ पे एलिमेंट्स दिख रहे हैं। हम इनके नाम स्कोर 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 नहीं रखेंगे, इसका नाम होगा हिट, इसका नाम होगा, um, we can say timer and इसका नाम हो जाएगा स्कोर। तो हिट, टाइमर एंड स्कोर, ठीक है, बढ़िया, ओके। तो फिर बाय डिफॉल्ट टाइमर 60, तो 60 इज लुकिंग लाइक दिस, ठीक ठीक लग रहा है, ठीक है। पैनल टॉप को बंद करो, पैनल बॉटम पे आओ, ठीक है, पैनल बॉटम पे अपन आ गए। पैनल बॉटम ये वाला पार्ट है। अब पैनल बॉटम को डिजाइन करना है, कैसे करेंगे? P B T M, width full हो गई, ठीक है, और हाइट अपनी कहाँ से शुरू होगी? यहाँ से यहाँ तक, राइट। अब वो कैसे पता चलेगा? वो ऐसे पता चलेगा कि पैनल टॉप की हाइट क्या है, 100 पिक्सल्स, है ना। तो हमें कहना पड़ेगा टोटल हाइट में से, टोटल हाइट में से माइनस कर दो 100 पिक्सल को, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि परसेंटेज से पिक्सल को माइनस नहीं कर सकते, और इसीलिए बनाया गया एक फंक्शन, उसका नाम है कैल्क। कैल्क क्यों यूज कर रहे हैं हम लोग? क्योंकि कैल्क फंक्शन में आप परसेंटेज को पिक्सल से माइनस कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप कैल्क यूज करोगे तो आप परसेंटेज को पिक्सल से माइनस कर सकते हो, राइट। समझ गए तुम लोग? बैकग्राउंड कलर ब्लैक कर देता हूँ तो उससे थोड़ा तुम्हें समझ आएगा कि वो स्पेस ले रहा है नहीं ले रहा है। ब्लैक कलर अब हटा दो, वहाँ पे एक एलिमेंट है, राइट, उसका नाम क्या है? P B T M, panel bottom, right. अब इसके अंदर मैंने एक ठो बबल बनाया, देखना, ठीक है। सो मैं यहाँ पर आऊँगा, मैंने यहाँ पर इसका नाम रखा है बबल। चलो बढ़िया। विड्थ, uh, मैं बबल को विड्थ दे रहा हूँ let's say 20 pixels, I am not sure, देखना पड़ेगा मुझे, uh, क्या सही विड्थ है नहीं। 20 पिक्सल्स, 20 पिक्सल्स। बैकग्राउंड कलर मैं अभी के लिए दे देता हूँ इसे कोई भी बैकग्राउंड कलर जो हमें ठीक लगे। वो बबल वहाँ दिख रहा है, बट मैं इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहूँगा। I'll go with this color maybe. Yeah, that will work probably. Okay, and, uh, finally I'll, I'll go here and मैं 20 पिक्सल काफ़ी कम है, I'll give it 40, 40 maybe 60. तुम अपनी स्क्रीन के हिसाब से चेंजेस कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे कलर सेटअप कर रहा हूँ विच इज़ वाइट। तो बेसिकली अगर इसके अंदर मैं कुछ भी लिखूंगा तो वो वाइट कलर में आएगा, ठीक है। और बॉर्डर रेडियस मैं इस पर सेटअप कर रहा हूँ 10 पिक्सल्स, 10 पिक्सल्स हैं 50%।
तो इससे सर्कुलर हो जाएगा। बढ़िया। अब पी बी टी एम को अपन दे देंगे padding 20 pixels, you can see it right. और बबल के अंदर अगर मैं 5 लिख दूं तो वो 5 यहाँ आ रहा है कॉर्नर पे अभी, देखो है ना। तो इसको ठीक तरीके से लाने के लिए बस एक चीज़ करनी पड़ेगी, बबल को display flex, align item center, justify content center, और वो एलिमेंट कहाँ जाएगा, सेंटर पे। आई थिंक तुम लोग को समझ आ रहा होगा, राइट। और एल एम के अंदर जो मेरा एच थ्री है, फॉन्ट वेट मैं उसका 500 करना चाहता हूँ या 200। क्या वो एच टू बन चुका है? मैं श्योर नहीं हूँ, देखना पड़ेगा। यस, वो एच टू बन चुका है। टू हंड्रेड तो काफ़ी कम है, 500 देना चाहता हूँ। 500 looks good to me. Font size 22, ठीक है। एंड uh, यहाँ पर भी मैंने फॉन्ट साइज़ कहीं पर अल्टर करा है क्या? Font size, let's go give it 17 pixels. 17 pixels काफ़ी कम हो जाएगा, 22 पिक्सल्स फील्स गुड, ठीक है, नाइस। अब ये थोड़ा डिसेंट लग रहा है। और अब आते हैं यहाँ पे, तो ये क्या मैंने कोई गिलरॉय फॉन्ट लगाने में गड़बड़ करी है क्या? नहीं करी तो नहीं है, लेकिन फिर भी, फिर भी आज गिलरॉय मुझे थोड़ा कम अच्छा क्यों लग रहा है? ठीक है, अब क्या कर सकते हैं। पाँच सौ फॉन्ट वेट, यहाँ पे मैंने बबल का फॉन्ट वेट बढ़ा दिया, बढ़िया। क्या आप एक बबल देख सकते हैं? हाँ जी, आप चाहें तो बबल का हवर स्टेट भी बना सकते हैं। हवर जब होगा तो हम बबल से कहेंगे कि आप अपना कलर को डार्कर कर लीजिए, कुछ इतना, वी कैन सी, राइट। और कर्सर को पॉइंटर कर लीजिए, परफेक्ट। सो अब हमें इस जैसे कितने बबल्स चाहिए? पहले दो बबल्स को बनाओ और फिर देखो क्या दिक्कत कोई आ रही है, और हमें पता चलेगा कि हाँ हमारे बबल्स ऊपर नीचे आ रहे हैं जबकि अगल बगल आने चाहिए। तो दिक्कत क्यों आ रही है? पी बी टी एम पर जाइए, display flex, and that will resolve it, right. And you can give it a gap as well, gap of 10 pixels, that will create the difference as well. बढ़िया। अब क्या करो, अब इन जैसे बहुत सारे बनाओ, then you will realise the next problem. The next problem is this कि, um, ये एलिमेंट बन भी नहीं पा रहे, फिर भी इन्हें यहीं पर रखा जा रहा है। और इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए आपको सिर्फ एक चीज़ और लिखनी है, फ्लेक्स रैप रैप। इससे क्या होगा, बेसिकली फ्लेक्स रैप का मतलब होता है कि क्या आप एलिमेंट्स को अगली लाइन पर ला सकते हो। बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू होती है नो रैप। नो रैप का मतलब अगली लाइन पे मत लाना, और हमने उसकी वैल्यू चेंज करके कर दिया है रैप, जिसके ऐसे एलिमेंट अगली लाइन पर आ पाएंगे कुछ इस तरीके से। परफेक्ट। अब आप, अब आप यहाँ पे जो एक्स्ट्रा एलिमेंट्स आपने बनाए हैं उनको हटा सकते हो।
चलो आराम से ब्रो, ठीक है। कितने बबल्स बचे? एक। क्या हम बबल्स, क्या हम बबल्स हाथ से बनाएंगे? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता वहाँ पे कितने बबल्स होंगे। मतलब यहाँ पे सत्तर अस्सी बबल्स होंगे, तो क्या हम उन्हें हाथ से बनाएंगे? बिल्कुल नहीं। तब फिर that's where JavaScript comes in. <laughs> Let's go. तो अब हम JavaScript को अटैच करेंगे। JavaScript come on, come on JavaScript, let's go. अब देखो, सबसे पहली चीज़ जो लगेगी है वो है लूप। लूप क्यों? क्योंकि हमें बबल्स बनाने हैं। Where I is equal to zero, I zero या वन या वन थाउजेंड, जहाँ से चालू करना कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी। मैंने वन से चलो चालू कर लिया और ये जाता है let's say sixty nine तक। Sixty nine is very lucky number, तो आप लोग हमेशा यूज़ करते रहें सिक्सटी नाइन। ज़िंदगी में कई बार आपको भगवान मौका दे, um, ऐसा अवसर दे कि आप, let's go. चलो, तो हमारे पास वन से, चलो एक काम करते हैं, सत्तर बार ही चला लेते हैं, कंफ्यूजन कम होगा। तो वन से सत्तर बार तक ये चलेगा। एंड uh, हर बार आपको क्या करना है सोचो, हर बार मुझे एक बबल बनाना है, ठीक है, बन जाएगा। ये लूप कितनी बार चलेगा मुझे बताओ, ये लूप कितनी बार चलेगा? सत्तर बार। वन से सेवेंटी तक चला सत्तर बार, राइट। तो क्या आप चाहते हैं कि सत्तर बार बबल बने? जी हाँ। तो मैं इस बबल को यहाँ से हटाऊंगा, वहाँ पे अब एक भी बबल नहीं है। मैं JavaScript में आऊँगा, मैं ये लिख दूंगा, तो सत्तर बार ये कोड चलेगा। हम्म, लेकिन सत्तर बार जब ये कोड चलेगा तो पिछला कोड भूल चुका होगा कंप्यूटर। क्यों? क्योंकि आपने इसे कहीं सेव नहीं किया। मतलब मैं समझाता हूँ, एक वेरिएबल ले लेते हैं क्लटर, जरा ध्यान से देखना। बाय the way मैंने यहाँ पे बैकटिक्स लगाए हैं, सिंगल कोट्स नहीं। uh, मैं बता देता हूँ, ये कहलाता है सिंगल कोट और ये कहलाता है बैकटिक। क्या फ़र्क है? काफ़ी फ़र्क है। फ़र्क क्या है? फ़र्क, पहली चीज़ तो सिमिलैरिटी क्या है पहले वो समझो। दोनों ही स्ट्रिंग को स्टोर करने के लिए यूज़ होते हैं। हम्म, ठीक है। फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि अगर आपको यहाँ पे एक डायनेमिक वैल्यू जोड़नी होगी तो आपको प्लस का साइन यूज़ करना पड़ेगा, तब जाके आपको डायनेमिक वैल्यू जोड़ सकते हैं। अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा है तो शायद आप गलत ट्यूटोरियल देख रहे हैं, क्योंकि अगर आपको ये नहीं आता जो मैं अभी बता रहा हूँ तो आप उसके कहीं ज़्यादा आगे की चीज़ देख रहे हो, which is not for you. ये प्रोजेक्ट फिर आपके लिए नहीं है। और this is extreme basic, right. और बैकटिक में क्या है डिफरेंस? बैकटिक में बेसिकली आपको कभी प्लस नहीं लगाना पड़ता, आप अंदर ही डायनामिक वैल्यूज़ को जोड़ सकते हो, कुछ ऐसे डॉलर कर्ली ब्रेसेस टू प्लस टू, कुछ ऐसे, right. I believe it it did make sense, right. ठीक है, let's go.
बढ़िया। तो मुझे बताओ बस, हाँ हाँ पहले मेरी बात सुनो, मुझे बताओ लाइन नंबर थ्री पे जो फॉर लूप लिखा हुआ है कितनी बार चलेगा? सत्तर बार चलेगा, ठीक है। लाइन नंबर फोर का कोड फिर सत्तर बार चलेगा? बिल्कुल। क्या आप मानते हैं लाइन नंबर फोर पे जो लिखा हुआ है वो सत्तर बार चलेगा? जी हाँ। तो क्लटर में सत्तर बार क्या सेव होगा? जो आगे लिखा हुआ है डिव क्लास बबल, बिल्कुल। क्या वो हर बार पिछले को ओवरराइट करेगा? हाँ, मतलब पिछला जो लिखा होगा उसे हटा देगा और अगला डाल देगा, पर अगला और पिछला तो सेम ही है। हाँ, मत, मत, बट बस मैं बता रहा हूँ कि पिछला वाला डिव हट जाएगा और नया वाला डिव डल जाएगा। हम्म तो सोचो मैंने तुम्हारे हाथ में पहले एक सेब रखा, ऐसे रख दिया, अगली बार मैंने वो सेब हटा के दूसरा सेब रख दिया, अगली बार मैंने वो सेब हटा के दूसरा सेब रख दिया, तो आखिरी बार तुम्हारे हाथ में कितने सेब होंगे? तुम कहोगे भैया एक सेब होगा। बिल्कुल वैसे यहाँ भी है, क्लटर में आखिरी बार सिर्फ एक ही डिव होगा। हम्म ओके, डज मेक सेंस, क्योंकि यहाँ पे आप इक्वल लगा रहे हो, मतलब पिछला हट जाएगा और ये सेव हो जाएगा। ओके राइट, बट अगर आप यहाँ पे प्लस इक्वल लगा दो, इसका मतलब है पिछला सेव्ड रखो और अगला ऐड करो। बता रहा हूँ, मैंने तुम्हारे हाथ में एक सेब रखा, ठीक है, अगली बार मैंने एक और सेब रखा, अब कितने सेब हैं तुम्हारे हाथ में मुझे बताओ? और उसका जवाब है दो सेब। क्यों? क्योंकि पिछला हटाया नहीं। वैसे यहाँ है प्लस इक्वल का मतलब है क्लटर में पिछली वैल्यू जो डली हुई है वो तो रखे रहो, साथ में ये भी ऐड कर दो। हम्म ओके, लाइन नंबर तीन पे जो कोड लिखा हुआ है जल्दी से पढ़ो, मुझे बताओ लूप कितनी बार चलेगा? और तुम्हें पता है उसका जवाब सत्तर बार है। लाइन नंबर चार का कोड, इसका मतलब वो सत्तर बार चलेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि लाइन नंबर चार पे जो क्लटर प्लस इक्वल लिखा है उसका मतलब है क्लटर में बार बार ऐड होगा। कितनी बार? सत्तर बार। क्यों? क्योंकि वो सत्तर बार चलेगा। ऑल राइट ही, तो आप ये कहना चाहते हो सर कि क्लटर में, क्लटर जो वेरिएबल है उसमें सत्तर बार div class bubble five add होगा। हाँ, ओके राइट राइट राइट। और अब रोल शुरू होता है डॉम का। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे DOM what matters, go and watch, क्योंकि बिना उसके अगला कोड अब आपको समझ नहीं आएगा। Right, let's go. But अगर आपको बेसिक डॉम आता है तो let's go. So document dot query selector, and मैं यहाँ पे कहता हूँ हम सेलेक्ट किसे कर रहे हैं, PBTM को, which is this white part, समझ रहे हो? Hashtag PBTM dot inner HTML, my friend, clutter, and the magic happened. Alrighty, तो आप ये कहना चाहते हो कि ये सत्तर बबल्स JavaScript कैसे आए? जी हाँ दोस्त। और अब 120।
और अब 130। सर आप ये क्यों कर रहे हैं? ये मैं क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे लगता है मुझे ये करना चाहिए इसलिए। राइट, एक सौ सैंतालीस बबल्स में मेरी स्क्रीन भर जाती है। I feel कि मैं शायद 148 पे चेक कर सकता हूँ कि हाँ ये भी ठीक लगेगा वैसे तो। One fifty seven, let's go. One hundred and sixty five, let's go. Maybe sixty eight. Yup, one sixty eight bubbles. मेरी स्क्रीन पे वन सिक्सटी एट बबल्स आ रहे हैं। ये डायनामिक मैंने नहीं रखा है वैल्यू, बट आप चाहें तो डायनामिक भी रख सकते हैं। कूल। क्या आप मानते हैं कि सारे नंबर्स फाइव हैं इस वक्त और ये अलग अलग होने चाहिए? हाँ हाँ, ये अलग अलग होने चाहिए। ऐसा क्यों है कि ये सारे फाइव हैं? सोचो, क्योंकि सर हमने यहाँ पे फाइव लिखा है। ओके, अगर मैं यहाँ पे वन लिख देता तो सारे वन होते। ऑल राइट, तो सर हम यहाँ पे अगर कुछ भी लिखेंगे वो तो सारे वही बन जाएंगे। बिल्कुल, तो फिर हम इसे चेंज कैसे करें? दिमाग लगा के। <laughs> लेट्स गो। मैं आपको कुछ सिखाने वाला हूँ अब, और ध्यान से सुनना। हम सीखने वाले रैंडम नंबर कैसे निकालते हैं सिंगल डिजिट का। मैथ डॉट रैंडम ये आपको देगा एक ऐसा नंबर जो जीरो से वन के बीच में होगा। अगेन मैं सुनो मेरी बात, जीरो से वन के बीच में। इसका मतलब वो नंबर कभी जीरो नहीं होगा और कभी वन नहीं होगा। नहीं नहीं, आपने बोला ना जीरो से वन के बीच में, हाँ मैंने ये बोला जीरो से वन के बीच में, ललितपुर से भोपाल के बीच में। ना मैं ललितपुर में हूं ना मैं भोपाल में हूं, मैं बीच में हूं कहीं। गॉट it, जीरो से वन के बीच में, राइट। ओके, तो सर ये आप लाइक जीरो से वन के बीच में कोई नंबर होता ही नहीं है, होता है पॉइंट्स में। हम्म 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 ओके ओके ओके। हाँ, तो अगर हमने थोड़ी बहुत मैथ्स पढ़ी हो, पॉइंट टू को अगर टेन से मल्टीप्लाई किया जाए क्या बनेगा? टू पॉइंट जीरो, बिल्कुल सही है। तो अगर मैं मैथ डॉट रैंडम को मल्टीप्लाई कर दूँ टेन से, तो हर बार मुझे वन डिजिट का एक पॉइंट वाला नंबर मिलेगा। देखो, you got me. हम्म तो सर बट दिक्कत ये है कि ये तो पॉइंट वाला नंबर है। मैंने मना नहीं किया, हाँ ये पॉइंट वाला नंबर है, बट हमारे पास एक चीज़ और भी होती है, उसका नाम है मैथ डॉट फ्लोर। अगर आप इसमें कोई भी ऐसा नंबर पास करोगे जिसमें पॉइंट होता है तो इसका पॉइंट हटा देता है। ये पॉइंट हटा देता है? जी हाँ। कितना भी बड़ा पॉइंट हो? जी हाँ। पॉइंट हट जाएगा? हट जाएगा। ओके ओके कूल। तो सर मुझे इसे मिक्स करना चाहिए? बिल्कुल। कैसे? कुछ ऐसे। क्या आप मानते हैं ये पॉइंट को हटा देता है? हाँ। तो इसके अंदर वो नंबर लिख दो जो पॉइंट दे रहा है। वो कोड तो हमें आता है मैथ डॉट रैंडम, और तुम्हें पता है मैथ डॉट रैंडम क्या देता है? जीरो से वन के बीच में, पर वो डेसिमल में होता है, गुणे दस। अब वो वन डिजिट है पर वो फिर भी डेसिमल में है, और मैंने उसे पास कर दिया मैथ डॉट फ्लोर में। तो अब ये जो नंबर देगा वो देगा मुझे single digit number random, right. तो मेरे प्रिय भाई मुझे जल्दी से बताओ क्या तुम्हें समझ आया?
तो क्या तुम मानते हो ये सत्तर बार चलेगा? और सॉरी वन हंड्रेड सिक्सटी एट बार चलेगा? हाँ मैं मानता हूँ। क्या तुम मानते हो उसके अंदर लिखा हुआ हर कोड वन सिक्सटी एट बार चलेगा? हाँ जी। तो क्या तुम मानते हो वन सिक्सटी एट बार ये कोड भी चलेगा? हाँ। तो क्या तुम ये मानते हो वन सिक्सटी एट बार रैंडम नंबर निकलेंगे? हाँ। क्या तुम मानते हो कि वो 168 बार आर एन में सेव होंगे? हाँ। और क्या तुम मानते हो कि मैं उसे यहाँ पर प्लेस कर सकता हूँ अगर तुम्हें बेसिक JavaScript आती है ऐसे? ओके, एक सेकेंड, आपने आर एन में सेव किया और आर एन को यहाँ यूज किया, इसका मतलब बबल, ओ सारे बबल्स पे नंबर डिफरेंट हैं। Pretty dope, pretty dope shit. जाओ वीडियो को पॉज कर सकते हो। देखो यार, कोई भी आ, कोई भी बंदा तुमसे ये नहीं कहेगा ना कि वीडियो को पॉज करो, क्यों? क्योंकि इससे यूट्यूब फिर चैनल को ग्रोथ नहीं देती। बट देखो यार, हाँ मैं चाहता हूँ चैनल ग्रोथ ले, लेकिन फिर भी मैं तुमसे कहूँगा अगर तुम्हें सीखना है तो वीडियो को पॉज करो, गो अहेड और इतना बनाओ, उसके बाद ही वीडियो आगे बनाओ, उसके आगे ही वीडियो चलाओ, मतलब ऐसा, पर पहले इतना बनाओ। हम्म, नाइस आइडिया। जाओ पहले इतना बनाओ, बार बार फेल हो, वीडियो को देख सकते हो फिर से, इतना क्रिएट करो पहले, तब आगे हम बात करेंगे। ट्रस्ट मी, तुम्हें लग रहा होगा कि नहीं नहीं मैं तो बना लूंगा, अभी पहले देख लेता हूँ पूरा। Trust me, please stop this video and go and make this first. अगर तुम्हें लगता नहीं मैं तो बाहर हूँ अभी, बाजार में हूँ अभी, या कहीं पर हूँ जहाँ पे मेरे पास लैपटॉप, रोक दो वीडियो, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में बनाना और फिर आगे देखना। Let's go. अब जो लोग वापस लौटे चलो अब शुरू करते हैं। तो क्या तुम मानते हो कि इतना पार्ट, इतना पार्ट बबल बना रहा है? यस सर, मैं मानता हूँ इतना पार्ट बबल बना रहा है। तो अगर मैं ये हटा दूं तो बबल नहीं बनेंगे? जी सर। इसमें से मैं एक भी लाइन हटा दूं तो बबल नहीं बनेंगे? बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। तो ओके, तो ये जो कोड है ये बबल बनाने का कोड है। जी हाँ, मैंने एक फंक्शन बनाया, उसका नाम है मेक बबल, और उसके अंदर ये कोड लिख दिया। अगर तुम्हें बेसिक फंक्शन चलाना आता है तो मेक बबल। अगर तुम्हें JavaScript ही नहीं आती तो these two other, these three other videos जिसमें तुम्हें JavaScript ऐसे लेवल पे सिखाई गई है जहाँ पे तुम सोच भी नहीं सकते, राइट? उस लेवल पे you can't even think of. ये तीन वीडियोस हैं, JavaScript learn what matters, JavaScript master the art, JavaScript the end game, top notch stuff. अब मेरे बैच का टाइम भी हो रहा है तो I need to make it quickly. Okay, let's go. तो मेक बबल डन। अब गो लूज, अब जो हमें करना है that is, हाँ, I want के टाइमर चले, साठ सेकंड पे लटका हुआ है। Let's go, let's make the timer work. So we'll go here, function run timer.
है ना, रन टाइमर। सो मैंने यहाँ पे बोला एक ग्लोबल वेरिएबल है जिसकी वैल्यू क्या है सिक्सटी। हर बार क्या हो रहा है, सेट इंटरवल पे, सेट इंटरवल पे एक टाइमर चल रहा है फंक्शन। ये बेसिक JavaScript है बेटा, this is this is nothing nothing जो जो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो। रन टाइमर फंक्शन चलेगा तो सेट इंटरवल चलेगा। सेट इंटरवल कैसा होता है, हर एक सेकंड में वो फंक्शन को चलाएगा, इस फंक्शन को हर एक सेकंड में ये फंक्शन चलेगा। तो इसके अंदर जो भी लिख दोगे वो हर एक सेकंड में चलेगा, हर एक सेकंड में, हर एक सेकंड में मैं टाइमर की वैल्यू माइनस माइनस कर रहा हूँ। टाइमर के अच्छा ओके साठ फिफ्टी नाइन हो जाएगा, फिफ्टी एट हो जाएगा। जी हाँ सर, वो तो नहीं हुआ, हो तो रहा है बट आपने पहली चीज़ तो फंक्शन नहीं चलाया। सर अभी भी नहीं हुआ फिफ्टी नाइन, हो तो रहा है बट बस आपने यहाँ पे प्रिंट नहीं किया है। मतलब, मतलब ये, मतलब ये देखना यहाँ पे लाना है सिक्सटी की जगह, इसका नाम दो टाइमर वैल्यू। हम यहाँ आएंगे, इसको माइनस माइनस करने के जस्ट बाद document dot query selector and हम यहाँ पर कहेंगे hashtag hashtag timer val dot text content is equal to timer. Timer की वैल्यू इस वक्त क्या है साठ। जब ये चलेगा तो उसकी वैल्यू घटेगी, घटेगी तो वो वहां पर पेस्ट हो जाएगी। यू कैन सी कि टाइमर वर्क कर रहा है। प्रीटी डोप शिट यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, एक नंबर। अच्छा ना, एक दिक्कत है, दिक्कत पूछो क्या है, दिक्कत देखना क्या है। अगर मैं टाइमर को थ्री से शुरू करूं, देखना two one zero minus one, ये बहनचो क्या हुआ? हाँ ये क्यों नहीं होगा? तुमने क्या उसे ये बोला था कि जीरो पे रुकना है? नहीं बोला। हाँ तो फिर वो नीचे जाएगा। अच्छा ओके, तो सर मुझे बोलना पड़ेगा? जी हाँ बिल्कुल। कैसे? माइनस माइनस करने से पहले चेक करो क्या टाइमर की वैल्यू जीरो से बड़ी है। अगर बड़ी है सिर्फ उसी केस में माइनस माइनस करो और सिर्फ उसी केस में उसे पेस्ट भी करो। One zero and will not move forward, right. बढ़िया। तो सर ये जो सेट इंटरवल है वो रुक चुका है? नहीं। क्या वो चल रहा है अभी भी? हाँ। पर सर वो तो नहीं चल रहा है, देखो चल रहा है, बस प्रिंट नहीं कर रहा है, बस प्रिंट नहीं कर रहा है, उसका एल्स पार्ट अभी भी चल रहा है। अगर तुम एल्स पे कुछ भी लिख दोगे वो अभी भी चल रहा है हर सेकंड। जी हाँ। तो सर क्या ये एक्स्ट्रा मेमोरी नहीं खा रहा है? खा रहा है। तो सर इसको हटा देते हैं। हाँ हटा दो, बिल्कुल हटा दो। देखो मैंने इसे सेव कर लिया वेर टाइमर में, लेट्स से, ठीक है। अब आप एल्स पे आ जाइए और यहाँ पे क्लियर इंटरवल टाइमर। तो ये जो आपने सेट इंटरवल को सेव किया था टाइमर में, उसे आपने एल्स आने पे क्लियर कर दिया।
सर ये तो तुरंत हट रहा है। आ, एक छोटी सी गड़बड़ है, that is basically just a second, ये कोड तुरंत चल रहा है। I make this, ओए मैंने दो बार टाइमर बना दिया, ये भी ये भी। Timer timer I I go with like timer interval, maybe timer interval इसका नाम रख देते हैं two one zero and that's it. क्या टाइमर रुक चुका है? हाँ अब रुक चुका है। इसके वजह से जी हाँ। सर ये वाला कोड मुझे समझ नहीं आ रहा है, वीडियो को रिवाइंड करो दोस्त, एक बार फिर से देखो, अगर फिर भी समझ ना आए तो बताना, मैं इसके लिए अलग से एक ट्यूटोरियल बनाऊंगा जिसमें इस जैसी कुछ एक्सरसाइजेस करेंगे। टाइम स्टैम्प लगा देना और जब ऐसे ज़्यादा कमेंट्स होंगे तो फिर मैं ज़रूर इस पर एक वीडियो बना दूंगा जहाँ पे इस जैसे और भी एग्जाम्पल्स होंगे जिनमें तुम्हें ये समझ आ जाएगा, राइट। तो इस वक्त टाइमर हो रहा है, बढ़िया। अब आते हैं हिट पे। यहाँ पे जब मैं कितनी बार भी रिफ्रेश करूँ हिट की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, तो मुझे हर बार एक नया हिट लेकर आना है, राइट। हम ऐसा कह सकते हैं। तो रन टाइमर को बंद करो और इसको टॉप पे मूव कर रहा हूँ, ठीक है। हर चीज़ के लिए फंक्शंस बनाता हूँ, इससे इससे मुझे क्लैरिटी मिलती है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं। तो फंक्शन गेट न्यू हिट, एक नया फंक्शन बनाया है गेट न्यू हिट। ये फंक्शन क्या कर रहा है, एक रैंडम नंबर निकालना है वन डिजिट का और उसे यहाँ पर रखना है, ठीक है। चलो तो हम यहाँ पर आईडी लेंगे, ID hit val will go here, और यहाँ पे अब क्या करना है, um, एक रैंडम नंबर निकालना है, math dot floor math dot ओए रैंडम गुणे दस, रैंडम नंबर आ गया, and document dot query selector hashtag hashtag hit val dot text content और वहां पे रख दीजिए चार। बढ़िया। क्या यहाँ पे नंबर चेंज हो रहा है? नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने उस फंक्शन को नहीं चलाया। क्या वैल्यू चेंज होगी? होनी तो चाहिए थी बट हो नहीं रही है। कहीं मैंने कुछ गड़बड़ कर दी क्योंकि मैंने यहाँ पर स्पेलिंग गलत लिखी है, हिट वैल। ओके, क्या वैल्यू चेंज हो रही है? हाँ हो तो रही है, देखो राइट, हर बार एक डिफरेंट हिट आ रहा है। ओके ठीक है, और यहाँ पे जो टाइमर थ्री से चालू है उसे सिक्सटी कर दीजिए, तो टाइमर सिक्सटी से चलेगा। बढ़िया। अब स्कोर बाय डिफ़ॉल्ट एट नहीं होगा, स्कोर बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो होगा।
तो यहाँ पे ज़ीरो दिखेगा। गेम ये है, यहाँ पे हिट क्या करना है, वन। अगर हम वन को हिट करें तो हमारा स्कोर दस से बढ़ जाना चाहिए और ये जितने बबल्स हैं सारे रिफ्रेश हो जाने चाहिए, और यहाँ पर ये जो हिट लिखा हुआ है ये नंबर भी बदल जाना चाहिए। That is the game. ठीक है सर। और टाइमर अपन को चल रहा है तो अपन का टाइमर जब ज़ीरो होगा तो अपन को यहाँ पे स्कोर प्रिंट कर देना एग्जैक्टली क्या स्कोर रहा। तो it's a good one and ठीक है, मज़ा आएगा क्या? बिल्कुल आएगा। तो अब शुरू करते हैं ज़रा वो वाला पार्ट जिसमें हिट पे अपन को हिट करवाना है, right? Let's go. Yo back again. तो अभी रिसेंटली मेरे पास अभी एक स्टूडेंट मिलने आया मुझसे, तो मुझे बता रहा था थोड़ा सा स्टोरी, दो मिनट लूँगा मैं आपके, अगर पढ़ाई सिर्फ करनी हो तो स्किप कर सकते हो ये स्टोरी। बट वो मुझे बता रहा था, he was very sad. उसका कहना था, सर मैं मैं किस काम का हूँ, मेरी मेरी क्या औकात है, मेरी क्या मजाल है, मेरी क्या इज्जत है, मेरी मेरी क्या, कुल मिला के वो अपनी वर्थ नहीं समझ पा रहे थे जनाब। तो मैंने उन्हें बस एक ही लाइन बोली और आप सभी से भी बोलूँगा, समाज से मैन को हटाइए, समाज से आप सिर्फ मैन को हटा दीजिए और आपको समाज गिरता हुआ दिखेगा। अब कई लोग कहेंगे कि नहीं साहब वो तो आप फिर औरतों को भी हटा दीजिए, तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ मैन की बात कर रहा हूँ। ये मेरा मन है कि इस वक्त मैं किसकी बात करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे पास एक मैन आया और उसने अपनी वर्थ नहीं समझी, तो मैं उसे बताना चाहता हूँ कि आप समाज से खुद को हटाइए, समाज के इतिहास से भी आप मैन को हटा दीजिए और आपको समाज गिरता हुआ दिखेगा लगातार। सो लेट्स गो, अब कोड करते हैं। तो एग्जैक्टली सीन कुछ ऐसा है कि लाइक like, मुझे यहाँ पे अगर मैं इसको रीलोड करूँ तो मुझे यहाँ पे टाइमर चलते हुए दिखता है, विच इज़ जस्ट फाइन, हमें पता है कैसे। इस वक्त स्कोर बढ़ने का हमने कोई मैकेनिज्म आई बिलीव हमने बिल्ड नहीं किया है। लेट लेट मी चेक. हाँ, हमने स्कोर बढ़ने का कोई मैकेनिज्म बिल्ड नहीं किया है। हर बार हमारे पास एक नया हिट आ रहा है, टाइमर चल रहा है, हमें स्कोर बढ़ाने का मैकेनिज्म बिल्ड करना होगा। Let's go. तो मैंने यहाँ पे एक स्कोर वेरिएबल बनाया जिसकी वैल्यू ज़ीरो है और मैं यहाँ पे एक फंक्शन बना रहा हूँ, ध्यान से देखना, इंक्रीज स्कोर। एंड यहाँ पे ये फंक्शन क्या कर रहा है, स्कोर की वैल्यू जो भी है उसे दस से बढ़ा रहा है। अगर तुम्हें ये समझ नहीं आ रहा मैंने ये क्या लिख दिया, इसका मतलब है प्लस इक्वल का मतलब होता है स्कोर की पिछली वैल्यू में दस जोड़ो। अब कई लोग सोचते हैं कि हम ऐसा क्यों ना लिखें सिर्फ स्कोर प्लस टेन। इससे क्या हो रहा है, स्कोर की वैल्यू में दस जोड़ तो रहा है पर सेव नहीं हो रहा है। मतलब एक में एक जोड़ दो, जोड़ो जोड़ो ना, एक में एक जोड़ो दो, सही है, पर तुमने दो को सेव कर लिया मन में, तो अगर मैं कहूँगा एक और जोड़ो तो तुम क्या बोलोगे, थ्री, सही है ना। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है वो सुनना, एक में एक जोड़ो, तुमने दो जोड़ लिए, मैंने कहा एक और जोड़ो, तो अब तुम आंसर क्या दोगे, दो। कैसे? हाँ बता रहा हूँ, जो पिछला एक में एक जोड़ा था उसका आंसर दो तुमने सेव नहीं किया, तो अभी भी तुम्हारे पास सेव क्या है, एक, और उसमें एक और जोड़ा तो आंसर क्या है, दो।
और ये दो भी सेव नहीं हुआ है, तो अगर मैं तुमसे कहूँगा एक और जोड़ो तो अभी भी आंसर क्या आएगा, दो। क्यों? क्योंकि वो एक में ही जुड़ रहा है। नया आंसर, नया आंसर सेव नहीं हो रहा। सेव करने के लिए आपको प्लस इक्वल लिखना पड़ेगा। इसका मतलब रहेगा ये जो तुमने स्कोर बनाया यहाँ पे जीरो, उसकी वैल्यू में दस दस बढ़ाते रहो, राइट। और हमें चेंज भी तो करना है, कहाँ चेंज करना है, यहाँ पे। तो मैं इसका नाम रख दूंगा आईडी और इसका नाम रख दूंगा स्कोर वैल, वैक नहीं स्कोर वैल। बढ़िया, will go here document dot query selector, और भाइयों यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया स्कोर वैल को। बहुत ही बहुत ही बढ़िया, प्यारा, nice, very nice. Text content की वैल्यू बदल के मैंने कर दिया जो भी स्कोर की वैल्यू चल रही हो। तो अभी आप देखोगे स्कोर अभी भी क्या है, जीरो है, और आप सोच रहे हो यार ये चल क्यों नहीं रहा है। तो मैं पता होना चाहिए, कम ऑन, मैंने इतनी बार बताया कि हमें फंक्शन को चलाना पड़ता है, इंक्रीज स्कोर, और वैल्यू अब, अब वहाँ क्या हो गई है, टेन। अगर मैं इस फंक्शन को दो बार चला दूंगा तो वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी। अगर मैं इसे तीन बार चला दूंगा तो वैल्यू क्या हो जाएगी, थर्टी। सर ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि इंक्रीज स्कोर वैल्यू दस दस से बढ़ा रहा है। तो सर स्कोर तो तब बढ़ना चाहिए जब हम, जब हम सही हिट करें तब बढ़ना चाहिए, तो इसीलिए तो हम बाय डिफॉल्ट इसे नहीं चलाएंगे। बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू क्या रहेगी, जीरो। लेकिन जब भी हम इंक्रीज स्कोर चलाएंगे तो वैल्यू दस से बढ़ जाएगी। We know that, right. Let's go, let's go. मुझे बताओ हिट क्या करना है, वन। क्या यहाँ पे आपको कहीं वन दिख रहा है? कहीं वन दिख रहा है? हाँ मुझे दिख रहा है, ये वन है। तो आप ये चाहते हो आप इस पर क्लिक करोगे? हाँ मैं इस पर क्लिक करूंगा। आप इस पर क्लिक करोगे? हाँ। अच्छा तो ये चलेगा? अभी तो नहीं चलेगा, देखो अभी तो ये नहीं चल रहा है, तो अभी ये नहीं चल रहा है, अभी नहीं चल रहा है, तो फिर चलाओगे कैसे? और अब आता है Event Bubbling. बात सुनो ध्यान से, Event Bubbling का concept I am not sure कि मैंने uh, पहले बताया है नहीं, बट एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ अगर बताया है, और अगर नहीं बताया, बाय the कीबोर्ड पे थोड़ा डस्ट आ गई है, हट जा डस्ट, थैंक यू. अगर नहीं बताया है तो मैं बता दे रहा हूँ, सुनो, जिस पे क्लिक करोगे वो एलिमेंट, वो एलिमेंट, सुनना सुनना जल्दी से सुनो, जिस पे क्लिक करोगे वो एलिमेंट, वो पर्टिकुलर एलिमेंट पर इवेंट रेज होगा, ठीक है। और सुनना, और इवेंट लिसनर ना मिलने पर इवेंट एलिमेंट के पेरेंट पर लिसनर ढूंढेगा, वहां भी ना मिलने पर इवेंट पेरेंट के पेरेंट के पेरेंट, मतलब पेरेंट के पेरेंट के पेरेंट पर लिसनर ढूंढेगा।
इसका एक ट्री बना देता हूँ, ट्री से समझ आ जाएगा, देखो पक्का समझ आ जाएगा, मेरा वादा। Let's go, फटाफट अपन इसको फटाफट अपन देखेंगे, बस एपिक पेन ऑन हो जाए। चलो ठीक है, ट्री देखो, ट्री यहाँ पे एक एलिमेंट है। हिरार्की समझते हो? हिरार्की अगर नहीं समझते तो कुछ ऐसा समझो। यहाँ पे मैंने एक लेवल बनाया, one level, two level, three level, four level and five level. यहाँ पे सारे एलिमेंट्स बैठे हुए हैं, ये एक के अंदर एक है, ठीक है। मैंने इस बंदे पे क्लिक किया, मैंने माउस से इस पे क्लिक कर दिया। अगर इस पर इवेंट लिसनर हुआ तो इवेंट इसी का चल जाएगा, और अगर इस पर इवेंट लिसनर नहीं हुआ तो इवेंट बबल होके पेरेंट पर जाएगा। उस पर भी नहीं हुआ तो बबल होके पेरेंट पर जाएगा, उस पर भी नहीं पेरेंट पे, उस पर भी पेरेंट पे। तो ये है कॉन्सेप्ट। समझ आया तुम लोग को? I believe समझ आ गया होगा, और अगर समझ आया है let's go. चलो देखो स्क्रीन देखो। तो कहानी कुछ ऐसी है कि हम यहाँ पे Event bubbling का कोड लिखने वाले हैं। हम क्लिक किस पे करेंगे पहले उसे रियलाइज करो, जस्ट अ मिनट। हम क्लिक किस पे करेंगे? हम यहाँ पे क्लिक किस पे करने वाले हैं? हम बबल पे क्लिक करने वाले हैं, बबल, कोई भी बबल पे, राइट। तो हम जब बबल पे क्लिक करेंगे तो बबल का पेरेंट कौन है मुझे बताओ तुम। अगर तुम्हें नहीं पता तो अभी हमने थोड़ी देर पहले तो बात की थी कि सारे बबल्स इस वाइट स्पेस में डले हुए हैं, राइट। तो बबल का पेरेंट कौन है? ये PBTM, ये है उसका parent, right. PBTM is this white space, यही तो बबल का पेरेंट है, है ना। तो मैं लिसनर किस पे लगा दूंगा? PBTM पर। देखना, तो मैंने कहा document dot query selector, document dot query selector, मैंने यहां पे PBTM पर, PBTM पर लिसनर लगा दिया। For example hashtag PBTM dot add event listener click. इससे क्या होगा, मैं किसी भी बबल पे क्लिक करूंगा तो मुझे उसकी डिटेल्स मिल जाएंगी। ऑलराइट, सो अगर Event bubbling समझ नहीं आया तो कुछ इस तरीके से बस एक बार और बता दे रहा हूँ, प्लीज़ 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 सुन लो, नहीं तो तुम आगे बढ़ सकते हो अगर तुम्हें समझ आ गया हो। किसी भी एलिमेंट पे क्लिक करोगे, क्लिक किस पे करने वाले हो? जीरो पे, ठीक है। तो जब तुम इस जीरो पे क्लिक करोगे तो इवेंट इस पे रेज होगा, जीरो पे इवेंट इस पे रेज हुआ है तो इस पर लिसनर लगाना पड़ेगा। तो टोटल लिसनर कितने लगाने पड़ेंगे अपन को, कितने बबल्स हैं यहाँ पे? 168। तो अपन को हर बबल के लिए लिसनर लगाना पड़ेगा, 168 ऐड इवेंट लिसनर्स बनाने पड़ेंगे। मैं भैया इतना कोड नहीं लिख सकता, तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं इस बबल के पेरेंट पर लिसनर लगा दे रहा हूं। इससे क्या होगा, बबल पे जब मैं क्लिक करूंगा तो पहले लिसनर इस पे चेक होगा, पर इस पर नहीं हुआ तो इसके पेरेंट पे चेक होगा। पर पेरेंट तो एक ही है, देखो PBTM एक ही है। हर बबल, जितने बबल्स दिख रहे हैं यहाँ पे, इन सबका एक ही वाइट पेरेंट है, एक ही है, राइट। तो इसलिए मैं PBTM पे लिसनर लगा रहा हूँ, यह है साइंस, ठीक है साहब, ओके। तो आपने PBTM पे क्लिक लिसनर लगा दिया ताकि जब बबल पे क्लिक होगा तो क्लिक लिसनर इस पे नाम मिलकर इस पर मिल जाएगा और वो चल जाना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट है, ये साइंस है, राइट। तो चलो अपन चेक करें, अलर्ट चल रहा है, आओ चेक करें, let's go. जब मैं इस पर क्लिक करूंगा that will give us चल रहा है, परफेक्ट। हम किसी भी बबल पे क्लिक करेंगे हमें चल रहा है मिल रहा है, परफेक्ट, सही है।
बढ़िया, तो अगर अपन हिंदी समझें, इट्स वर्किंग जस्ट फाइन। अब हमें यह पता करना है कि एग्जैक्टली क्लिक किस पे हुआ, कौन से बबल पे। समझना, अगर मैं तुमसे कहूँ आंख बंद करो और मैं किसी बबल पे क्लिक कर दूं तो तुम्हें नहीं पता चलेगा मैंने किस पे किया है। तुम, तुम थोड़ा सा लाइक दिमाग लगाओगे, कॉमन सेंस लगाओगे कि यार वो माउस ना वो सिक्स वाले पर है तो शायद सिक्स वाले पे किया होगा, पर ज़रूरी नहीं हो सकता हो। मैंने तुमसे कहा आंख बंद करो, मैंने एट पे क्लिक करके अपने माउस को इस टू पर ले आया, तो अब तुम कहोगे टू पे, जबकि मैंने किया क्लिक एट पे था। तो तुम गारंटी नहीं दे सकते कि किस पे क्लिक हुआ है। अगर तुम यही नहीं बता सकते किस पे क्लिक हुआ है तो तुम ये कैसे बताओगे कि यहां पर जो हिट है वो इससे मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। तुम मेरी बात समझ रहे हो, राइट? तो तुम्हें ये पता करना पड़ेगा कि एग्जैक्टली क्लिक किस पे हुआ है। हम्म, तो अब क्या करें, अब ये कैसे पता करें कि क्लिक किस पे हुआ है? बहुत ईजी है दोस्त। यहाँ पे जो डिटेल्स आपने एक्सेप्ट करी हैं, जिनको नहीं पता मैं बता दे रहा हूं, प्लीज मेरी बात सुनिए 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 सुनिए। यहां पर मैंने क्या किया है जरा देखो, मैंने पी बी टी एम जो कि वाइट स्पेस है उस पर ऐड इवेंट लिसनर क्लिक लगाया है। तो कोई भी इस पर क्लिक करेगा, वाइट स्पेस पे क्लिक करेगा, कहीं भी क्लिक करेगा, वाइट स्पेस के अंदर कहीं भी क्लिक करेगा तो ये क्लिक लिसनर चल जाएगा, तो फंक्शन चल जाएगा। फंक्शन चलेगा तो मुझे उसकी डिटेल्स यहां मिलेंगी। क्या तुम समझ रहे हो? उन डिटेल्स में एक बंदा होता है, उसका नाम होता है टारगेट। एक इंपॉर्टेंट बात ये सुन लो और समझ लो, इस डिटेल्स का नाम तुम चाचा भी रख सकते हो, ये एक वेरिएबल है। नहीं समझे तुम इसका नाम ए भी रख सकते हो, तुम्हारी मर्जी। बस जो भी नाम रखोगे उसी नाम को तुम्हें यहां पर यूज करना पड़ेगा। मैंने डेट्स नाम रखा तो मुझे डेट्स बोलना पड़ेगा, dot target. Dot target sir क्यों लगाया? टारगेट वो बंदा होता है जिस पे क्लिक हुआ हो। मैं समझाता हूं, यहां पे एक सौ अड़सठ बबल्स हैं। कितने बबल्स पे क्लिक हो सकता है? एक सौ अड़सठ। पॉइंट समझ रहे हो? किसी पर भी क्लिक हो वो क्लिक लिसनर चलेगा। तो किस पे क्लिक हुआ ये पता करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा डेट्स डॉट टारगेट। डेट्स ये बंदा है, समझ रहे हो? तो सर पता चल जाएगा? हाँ सर आप प्रूफ कर सकते हो? हाँ मैं प्रूफ कर सकता हूं, दिखाइए, बता देता हूं, वेट देखना। फॉर एग्जाम्पल मैं इस टू पे क्लिक करने वाला हूं, ये देखो डेट्स डॉट टारगेट कौन है? डेट्स डॉट टारगेट इस वक्त आपका वो टू वाला बबल है। क्या तुम मेरी बात को समझ रहे हो? देखो जब मैं उस पर हवर करूंगा देखना तो वो यहां पे पॉइंट करेगा, देखना ये देखो, राइट। अब चलो मैं थ्री पे क्लिक करता हूं, ये देखो इस वक्त डेट्स डॉट टारगेट वो थ्री है, राइट। तुम पॉइंट को समझ रहे हो, मेरी बात को समझ पा रहे हो? डेट्स डॉट टारगेट कौन है? डेट्स डॉट टारगेट वो बंदा है जिस पे क्लिक हुआ हो। अब मैं इस एट पे क्लिक करूंगा, ये डेट्स डॉट टारगेट है, राइट। तो मुझे क्या चाहिए? ये एट चाहिए, ये पूरी चीज नहीं चाहिए, ये डिव क्लास बबल ये सब नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ एट चाहिए ताकि मैं इस एट को इस सेवन के अगेंस्ट मैच करा सकूं कि वो सेम है या नहीं।
क्योंकि मुझे हिट करने को क्या बोला था? सेवन, और ये क्या है? एट, तो मुझे स्कोर नहीं बढ़ाना है। क्या तुम मेरी बात समझ रहे हो? बस इतनी सी साइंस है। लेट्स गो, चलें चलें। डेट्स डॉट टारगेट से मुझे पूरा डिव मिल रहा है, तो अगर मैं इसके अंदर डॉट टेक्स्ट कंटेंट लिख दूं तो सिर्फ मुझे टेक्स्ट मिलेगा, पूरे डिव देखना, डेट्स डॉट टारगेट से डिव आया, डॉट टेक्स्ट कंटेंट से उस डिव का सिर्फ टेक्स्ट आएगा। ये कहानी है। लेट्स गो। मैं क्लिक करूंगा टू पे, it will give us two. मैं क्लिक करूंगा नाइन पे, it will give us nine. पर एक छोटी सी दिक्कत है, तुम सोच रहे हो कि ये नाइन है, ये नाइन नहीं है गोलू, ये नाइन नहीं है, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, कुछ समझा रहा हूँ, प्लीज़ मेरी बात सुनो। नाइन ऐसा दिखता है सर, वो दोनों सेम ही तो है। नहीं है, वो नीला है, वो काला है। अरे सर तो क्या हुआ, नीले काले में सर इतना, सर आप ये रेसिज्म मत करो, काला इंसान है, नीला इंसान है, सफ़ेद इंसान है, लाल इंसान है, सर रेसिज्म नहीं सर, गलत चीज़। अबे नीले काले का मतलब है कि ये नीला जो है वो नंबर है, ये काला जो है वो स्ट्रिंग है। मतलब बताता हूं, सुनो मेरी बात, दो में दो जोड़ोगे आंसर क्या आता है? चार। लेकिन स्ट्रिंग दो में अगर दो जोड़ दोगे भैया मेरे तो आंसर चार नहीं बाईस आ जाएगा। दो में दो बाईस। अच्छा हाँ, अच्छा तो हाँ, तो ये जब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूं तो ये जो थ्री आया ये नंबर थ्री नहीं है, तो क्या है? स्ट्रिंग है। तो अरे दद्दा अभी तो बताया कि अगर इसमें आप टू को जोड़ दोगे तो वो बत्तीस बन जाएगा, पांच नहीं बनेगा। तीन में दो जोड़ो तो क्या बनता? पांच। लेकिन इसमें तीन में दो जोड़ोगे तो बत्तीस बन जाएगा। अच्छा मतलब वो, हाँ वही, अच्छा ठीक है ठीक है ओके। तो dates dot target dot text content, बात सुनो, तो इस चीज को, ये जो टेक्स्ट कंटेंट ये तो स्ट्रिंग है, तो हम इसे नंबर बनाना है, राइट? कैसे? देखना देखना देखना, कैपिटल एन नंबर, ये capital N number with brackets, इसके अंदर इस चीज को आप कट पेस्ट कर दो, ये लो। अब ये चीज क्या देगी? नंबर देगी। चेक करना चाहोगे आप लोग? देखो मैं आपको दिखाता हूँ, मैं फोर पे क्लिक करूंगा नंबर आएगा, देखना आप ब्लैक नहीं, अब नीला, अब नीला आएगा, ये देखो नीला, राइट, ये देखो नीला, राइट, नीला, परफेक्ट। तो अगर अपन हिंदी में बात करें तो अब हमें नंबर मिलने लग गया जिस पे क्लिक हो रहा है। हम जिस भी नंबर पे क्लिक कर रहे हैं वो नंबर हमें मिल रहा है। वो नंबर काय की वजह से मिल रहा है? इस चीज़ की वजह से नंबर मिल रहा है, इस कोड की वजह से, राइट, इस कोड की वजह से। तो मैं इसको निकाल लेता हूँ, क्लिक्ड नंबर, क्लिक्ड नंबर, ये मिल गया अपन को क्लिक्ड नंबर, बढ़िया। अब सिर्फ क्या करना है, सुनो सुनो, हमने थ्री पे क्लिक किया, हमें क्या नंबर मिला? क्लिक नंबर थ्री। किसके अगेंस्ट मैच करना है? इसके अगेंस्ट। क्या हमने उसे सेव किया है? हाँ किया है। कहाँ? यहाँ। गेट न्यू हिट, याद हो तो न्यू हिट हम गेट न्यू हिट फंक्शन से बना रहे थे, और वो नंबर जो भी नंबर प्रिंट होने वाला है यहाँ पे थ्री, वो काय में सेव हो रहा था? आर एन में। सही है। अब एक छोटी सी दिक्कत आई। दिक्कत क्या है? आपको उसको आर एन को यहाँ यूज़ करना है, लेकिन अगर तुम्हें नहीं पता तो किसी फंक्शन के अंदर तुम वेरिएबल जब बनाते हो तो वो वेरिएबल कभी भी इस फंक्शन के बाहर यूज़ नहीं कर सकते। मैं समझाता हूँ, सुनो मेरी बात सुनो। तुमने गेट न्यू हिट फंक्शन चलाया, एक नंबर बन गया, नंबर काय में आ गया, आर एन में आ गया, और तुमने वो नंबर यहाँ पर प्रिंट कर दिया, ये प्रिंट कर दिया, ये नंबर प्रिंट कर दिया, सही है। अब इस नंबर को तुम एक्सेस नहीं कर सकते गोलू। अब यू माइट बी थिंकिंग क्यों नहीं कर सकते, मैं बता रहा हूँ। जो चीज़ फंक्शन के अंदर बनाई जाती है, ये फंक्शन के अंदर बना है, वो सिर्फ फंक्शन के अंदर यूज़ हो सकती है, उसके बाहर नहीं। और अगर आप ये आर एन, ये रैंडम नंबर अगर आप यहाँ यूज़ करना चाहते हो तो हम वो यूज़ नहीं कर सकते। अगर तुम्हारे दिमाग में ये समझ नहीं आ रहा कि क्यों यूज़ करेंगे, क्यों यूज़ करना है यहाँ, मैं बताता हूँ क्यों यूज़ करना है। सुनो, यहाँ पे हिट क्या करने को बोल रहा है, टू। मैंने यहाँ पे किस पे क्लिक किया है, फोर पे। तो अब मुझे मैच तो करना पड़ेगा ना कि ये टू और ये फोर सेम है या नहीं। अगर सेम होंगे तो मैं स्कोर दस से बढ़ाऊंगा, और अगर नहीं होंगे तो मैं स्कोर नहीं बढ़ाऊंगा। करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? करना पड़ेगा। तो ये मैच करने के लिए मुझे इस टू को एक्सेस करना पड़ेगा। फोर तो एक्सेस हो रहा है, ये क्लिक्ड नंबर में मेरे को फोर मिल जाएगा, पर ये टू कैसे लाऊं, and that's what we are talking about. तो फिर हम वो टू एक्सेस नहीं कर सकते, पर कर सकते हैं, एक, एक तरीका है। पूछो क्या, मैं इस वेरिएबल को अगर इस फंक्शन के अंदर ना बना के इसके बाहर बना दूं तो फिर मैं कहीं भी यूज़ कर सकता हूं। तो इसीलिए अपन एक ट्रिक यूज़ करेंगे, वार, और यहाँ पे लिख देते हैं हिट, हिट आर एन, ताकि कंफ्यूजन ना हो, हिट आर एन, राइट। और बाय डिफॉल्ट इसको हम जीरो दे देते हैं अभी, या नहीं देना चाहो तो नहीं भी दो, आपकी मर्जी। और यहाँ पे आर एन को हटा दो, वेर को हटा दो, और सिर्फ क्या लिख दो, हिट आर एन. इससे क्या होगा वो सुनो, और यहाँ पर भी चेंज कर देना ध्यान से। हम्म, इससे क्या होगा वो सुनो। आपका जब भी गेट न्यू हिट चलेगा, जब भी नंबर निकलेगा, वो नंबर काय में सेव होगा, हिट आर में, जो कि एक्चुअली एक बाहर बना हुआ वेरिएबल है, तो मैं कहीं भी यूज़ कर सकता हूँ। तो फिर मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ इफ जिस नंबर पर क्लिक हुआ हो, जिस मतलब जिस नंबर पे जो बबल्स आपको देख रहे थे, जिस पे क्लिक हुआ हो, अगर बराबर हो हिट नंबर के, अगर बराबर हो, ठीक है, मैं यहाँ पे टू लिखा है और मैंने टू पे क्लिक किया, ये दोनों बराबर हैं, अगर बराबर हो तो स्कोर बढ़ा देना, यही तो कहना है। तो फिर हमने फंक्शन तो ऑलरेडी बनाया हुआ है, देखो यहाँ पे इंक्रीज स्कोर नाम से फंक्शन बनाया, बस हो गया खत्म। देखना increase score, that's it, that's it. देखना क्या बोल रहा है ये, फोर और फोर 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 फोर, ये लो स्कोर बढ़ा के नहीं, बट एक दिक्कत है, पूछो क्या, अभी भी क्या है फोर। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं फोर पे फिर से क्लिक कर दूंगा, फिर से क्लिक कर दूंगा, फिर से, क्योंकि कभी हिट चेंज हो नहीं रहा कोई, क्योंकि कभी बबल चेंज हो नहीं रहा, तो ये गेम तो मेरे लिए बहुत आसान है। देखो मैं लगातार फोर पे क्लिक करता रहूंगा और मैं दुनिया का सबसे बड़ा गेमर बन जाऊंगा दोस्तों, तुम भी बन सकते हो, समझ रहे हो। <laughs> तो इतना गंदा कोड नहीं लिखना है, लेट्स गो। तो हम चाहते हैं सेवन लिखा है, हमने सेवन पे क्लिक कर दिया, स्कोर बढ़ गया, अब ये सेवन चेंज हो जाए और यहाँ के बबल्स भी चेंज हो जाएं। कैसे, ये लो ना, मेक बबल चला दिया, और गेट न्यू हिट चला दिया। सर मैं समझा नहीं, मैं समझा देता हूँ। अगर आपके मैच हो गए, सुनो मेरी बात, यहाँ क्या लिखा है टू, यहाँ क्या लिखा है टू, ये मैच हो गए। अगर मैंने क्लिक कर दिया तो दोनों मैच हो जाएंगे। तो फिर क्या कर देना, स्कोर दस से बढ़ा देना, बढ़ जाएगा। तो क्या कर देना, बबल्स बना देना, बन जाएंगे, नए बबल्स बन जाएंगे। और क्या कर देना, नया हिट बना देना, यहाँ पे हिट भी चेंज हो जाएगा। लेट्स गो, देखना, रीलोड जीरो जीरो, ये मैच हुआ, ये बबल्स बदल गए और हिट भी बदल गया। सिंपल साइंस। ये देखो पूरे बबल्स बदल गए और ये हिट भी नाइन हो गया। मैंने नाइन पे क्लिक किया, पूरे बबल्स बदल गए, हिट जीरो हो गया। अमेजिंग, तुम्हें सीखने को मिल रहा होगा, I am damn sure about it, right? Now you know, now you know, it's it's increasing, right? तो ये इसकी साइंस रही। तुम मुझे जल्दी से ये बताओ तुम्हें ये समझ आया या नहीं आया। एक छोटा सा बग है इस कोड में, बग देखना चाहोगे तुम? देखना, बग दिखाता हूं। जब ये टाइमर जीरो हो जाएगा, जब ये टाइमर जीरो हो जाएगा, देखना, उसके बाद भी तुम गेम खेल सकते हो, अभी भी गेम चल रहा है, तो तुम गेम को रोकना चाहते हो, सिंपल तरीका है, पूछो क्या, ये बबल्स हटा दो, सही है ना? कैसे हटेंगे सर? हाँ बहुत आसान है, मैं बताता हूँ ना। टाइमर वाले कोड पे आओ, यहाँ पे लिखा है अगर टाइमर जीरो से बड़ा हो, अगर टाइमर जीरो से बड़ा हो, तो इस वक्त टाइमर जीरो से बड़ा है, बड़ा है देखो, हाँ है ना, पर अगर टाइमर जीरो से बड़ा ना हो तो एल्स चलेगा। तो तुम क्या कर देना, इसे बंद भी कर देना और साथ ही साथ सारे बबल्स हटा देना। कैसे बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर, मेरे सारे बबल्स मैंने काय में डाले थे, पी बी टी एम में, राइट। तो मैं यहाँ पर आऊँगा और मैं कहूँगा मेरे प्रिय P B T M dot inner H T M L को वैकेंट कर दीजिए, दैट्स इट. सर इससे क्या होगा, जैसे ही टाइम जीरो होगा तो एल्स चलेगा, एल्स चलेगा तो P B T M vacant हो जाएगा, दैट्स अबाउट इट. पॉइंट समझ आया? पॉइंट समझ आया? अब अगर तुम वैकेंट नहीं करना चाहते हो, उस पर भी कलाकारी है बेटा। कलाकारी क्या है, देखो यहाँ पे तुमने एक एच वन लिख दिया, ठीक है, जिस पर तुमने एक आईडी दे दी, लेट्स से क्या आईडी दे दी तुमने, सेंटर दे दिया, जो भी आईडी तुम्हें देनी है, या फिर नहीं भी दी, चलो नहीं दी, आईडी नहीं दी, ठीक है। और बस एक काम कर लेना, एच वन को ना डबल कोट्स की जगह बैकटिक लगा देना। एस्केप की होती है, एस्केप की, एस्केप की के जस्ट नीचे होता है बैकटिक, ठीक है, तो बैकटिक लगा देना। और फिर उसके बाद एक एच वन बनाना, ऐसे करके एच वन, बढ़िया बन गया एच वन, और इसके अंदर लिख देना गेम ओवर, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे जब तुम्हारा पी टी एम है तो यहाँ पर जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर दो, अलाइन आइटम्स भी सेंटर कर दो, ठीक है। तो अब क्या होगा देखना, जब ये हटेगा गेम ओवर आएगा तो सेंटर पे आएगा, टेन टेन, बहुत बढ़िया। So it's it it was that easy. मुझे जल्दी से बताओ तुम लोगों को कैसा लगा, तुम लोग को अच्छा लगा या नहीं लगा, तुम लोग को मज़ा आया या नहीं आया। प्लीज़ कमेंट करना bro, I seriously want you to comment, right. Thank you very much अगर तुम यहाँ तक मुझसे जुड़े रहे। This is Sheryians Coding School, this is Instagram of Sheryians Coding School and this is my personal Instagram. आप हमें ज़रूर वहाँ पे कनेक्ट हो सकते हो and I will be really happy to connect with you. ठीक है, बाय बाय। अब अगली चीज़ लेकर आ रहा हूँ तुम लोग के लिए, which is mind blowing, you will love it. Let's go.